सो गाइस, अगर आप लोग OPPO Reno 8 and OPPO Reno 8 Pro use कर रहे हैं और यह डिवाइस में अगर आप लोगों को OTG connections को यूज़ करना हो तो कैसे करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। OTG connections को यूज़ करने के लिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करना होगा और सबसे आसान तरीका आप लोग सर्च बार पे OTG search कर देना होगा। तो सिस्टम सेटिंग्स में आप लोग को OTG connections देखने को मिलेगा। कभी-कभी क्या होता है कि ये ऑप्शन ऑटोमेटिक भी ओपन हो जाता है, ऑन हो जाता है अगर आप लोग OTG cable लगाते हैं तो। अगर ऑन ना हो, OTG connect ना हो तो आप लोग इसको ऑन कर दीजिएगा, उसके बाद OTG connect कर दीजिएगा, आप लोग का OTG जो रहेगा वो कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप लोग OPPO Reno 8 series में OTG connections को यूज़ कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.